नमस्कार, आप Bihar InShots देख रहे हैं। मैं हूं परमवीर सिंह। आज भारत का आम बजट पेश हो रहा है। भारत की वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman आज आम बजट पेश कर रही है। इस दौरान Nirmala Sitharaman ने बड़ा ऐलान कर दिया है। दरअसल खास करके बेरोजगारों के लिए बड़ी खबर है, क्योंकि वित्त मंत्री ने कहा है कि आने वाले साल में हम लोग 60 लाख रोजगार पैदा करेंगे। तो कहीं ना कहीं यह बड़ी बात है। इसके साथ ही जो वित्त मंत्री का ये भी कहना है कि भारत का जो विकास दर है वह नौ दशमलव दो सात प्रतिशत रहेगा। इसके साथ कौशल विकास और रोजगार के मुद्दे पर इस साल काफ़ी ध्यान दिया जाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिले इसको लेकर आ, काम किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगले वर्ष में 60 लाख लोगों को नौकरी देंगे, स्किलिंग प्रोग्राम को नया रूप दिया जाएगा, हमारे युवाओं के स्किलिंग, अपस्किलिंग और रीस्किलिंग के लिए डिजिटल देश ई पोर्टल लॉन्च किया जाएगा। उन्होंने देश के युवाओं के लिए कौशल विकास की महत्ता पर जोर देते हुए ये घोषणाएं की जिससे रोजगार के नए अवसर खुलेंगे। वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने यह भी कहा कि हमारी सरकार सूक्ष्म और लघु उद्योगों को बेहतर करने के लिए सहयोग करती रही है। इसी दिशा में एमएसएमई को 2 लाख करोड़ रुपए की अतिरिक्त मदद मिलेगी। साथ ही किसानों के लिए महत्वपूर्ण घोषणाएं करते हुए उन्होंने कहा कि रबी सीजन 2021-22 में गेहूं की खरीद और खरीफ सीजन 21-22 में धान की अनुमानित खरीद से एक लाख किसानों से 1208 लाख मैट्रिक टन गेहूं और धान का कवर किया जाएगा और दो लाख सैंतीस हजार करोड़ रुपए उनके एमएसपी मूल्य का सीधा भुगतान होगा। तो कहीं ना कहीं यह खबर बेरोजगारों के लिए बड़ी खबर है, क्योंकि जिस तरह से लगातार जो बेरोजगार है वो सरकार से रोजगार की मांग कर रहे थे। उनका कहना था कि जब मोदी सरकार केंद्र में आई थी तो उन्होंने वादा किया था कि ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार दिया जाएगा, लेकिन रोज़गार के मामले में देश लगातार पीछे जा रहा था। कोरोना के कारण भी कई लोग बेरोज़गार हो गए थे, जिसके बाद सरकार पर सवाल उठ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इन सवालों का जवाब वित्त मंत्री ने दिया है और उनका कहना है कि आने वाले साल में 60 लाख रोजगार पैदा किए जाएंगे। तो अब देखना होगा कि अगले साल तक क्या कुछ केंद्र सरकार करती है, क्या 60 लाख रोजगार युवाओं को मिलेगा, क्योंकि युवा लगातार सड़क पर उतर रहे हैं और रोजगार की मांग कर रहे हैं। कहीं भी चुनावी मुद्दा हो उसमें रोजगार की बात न हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। आप देख रहे होंगे कि तमाम पार्टियां रोजगार का वादा कर रही है। ऐसे में केंद्र सरकार के तरफ से यह कहा जाना कि 60 लाख रोजगार मिलेगा, इसके लिए हम लगातार काम कर रहे हैं, बिजनेस को बढ़ावा दे रहे हैं, लघु उद्योग को बढ़ावा दे रहे हैं, कौशल विकास योजना को और तेज किया जाएगा, तमाम तरह की बातें आज वित्त मंत्री ने बजट भाषण के दौरान कहा है। बहरहाल अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत कर ले। आप क्या सोचते हैं वित्त मंत्री की इस घोषणा को लेकर, कमेंट करके बताइएगा। वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को भी लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद।